Hello friends, welcome to this lesson. तो इस vedio के अंदर हम बात करने वाले हैं digoxin के बारे में, इसका industrial production, estimate, estimation, utilization के बारे में पूरी डिटेल में जानकारी ले लेंगे फ्रेंड्स। तो B pharmacy fifth semester unit number four, subject कौन सा है तो pharmacognosy सेकंड। तो अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करना, बिकॉज हम जब भी वीडियोस अपलोड करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन पहले आपको मिलेगी और आप इजीली हमारे वीडियोस देख सकते हो। तो चलो vedio को स्टार्ट कर देते हैं। Digoxin सोर्स देख लेते हैं, इसका सोर्स क्या है। तो जो डिजिटैलिस लैनाटा जो प्लांट है फ्रेंड्स, तो उसके लीव्स से हमें कार्डियक ग्लाइकोसाइड मिल जाएगा। इसकी फैमिली कौन सी है तो स्क्रोफ्यूलेरिया इसकी फैमिली है। यहाँ पर देख लीजिए उसका स्ट्रक्चर दिया गया है, तो स्ट्रक्चर को अच्छे से बना लीजिए, डिफरेंट, थोड़ा डिफरेंट है इसका स्ट्रक्चर। तो यहाँ पर उसकी इमेज भी दी गई है digoxin की। तो industrial production देख लेते हैं, इसका इंडस्ट्रियल लेवल पे कैसे प्रोडक्शन किया जाता है। तो फर्स्ट स्टेप देख लीजिए friends, fresh leaves made into paste and treated with neutral salts. Okay, जो भी लीव्स है तो उसका पहले हम क्या करेंगे, पेस्ट, पेस्ट प्रिपेयर करेंगे। पेस्ट करने के बाद उसे ट्रीट करेंगे किसके साथ, तो न्यूट्रल साल्ट के साथ उसे ट्रीट करेंगे। नेक्स्ट सेकंड देख लीजिए, paste is defatted with benzene, paste को बेंजीन के साथ डिफेटेड करेंगे and followed by extraction with ethyl acetate. और बाद में उस जो भी बेंजीन के साथ हमने पेस्ट डिफेटेड किया है तो उसे एक्सट्रैक्ट करेंगे किसके साथ, तो इथाइल एसीटेट के साथ उसे एक्सट्रैक्ट करेंगे। थर्ड स्टेप के अंदर देख लीजिए, एक्सट्रैक्ट करने के बाद क्या होगा, एक्सट्रैक्ट कंटेंट, जो भी एक्सट्रैक्ट किया हुआ कंटेंट है lanatoside C which after hydrolysis L digoxin, जो भी एक्सट्रैक्ट किया गया कंटेंट है जैसे कि लैनाटोसाइड सी, उसे क्या करेंगे हम हाइड्रोलाइसिस करेंगे। हाइड्रोलाइसिस करने के बाद हमें क्या होगा, तो digoxin यहाँ पे हमें फॉर्म हो जाएगा। तो सिंपल है फ्रेंड्स इसका प्रोडक्शन, तो इसे अच्छे से कर लीजिए, दो, अ, तीन स्टेप का इसका सिर्फ प्रोडक्शन है। तो estimation देख लीजिए, इसका सेपरेट मतलब estimation कैसे किया जाता है। ऐसे forty M G test and standard solution of digoxin dissolve in sufficient ethanol, जो भी हमारा digoxin है तो उसे डिसॉल्व करेंगे सफिशिएंट इथेनॉल के अंदर, अ, डिसॉल्व करेंगे। Five M L of resulting solution add three M L picric acid solution, उसके अंदर क्या करेंगे, रिजल्टिंग सॉल्यूशन जो फाइव एम एल है उसके अंदर ऐड करेंगे three M L picric acid, उसके अंदर हम ऐड करेंगे। Measure absorbance at four hundred ninety five nanometres, बाद में उसका एब्जॉर्बेंस हम मेजर करेंगे यहाँ पर। Utilization देख लीजिए friend, treatment of cardiac disorder, जो भी कार्डियक रिलेटेड डिसऑर्डर्स है उसके ट्रीटमेंट में इसे यूज किया जाता है, digoxin को यूज किया जाता है। I hope friends आप सभी को vedio पसंद आया होगा। vedio के अंदर कोई डाउट या प्रॉब्लम हो तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो मिलते हैं नेक्स्ट vedio में इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। फिलहाल इस vedio के अंदर इतना ही। Thank you so much friends.